नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope के अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज लेकर आए हैं बहुत ही काम का kitchen tips and tric, जिसे देखकर आप लोगों का डेली लाइफ का तो काम आसान होगा, साथ में पैसों की भी बचत होगी। तो आज का दोस्तों मेरा फर्स्ट आइडिया है वो है केरोसिन को लेकर। केरोसिन में तो हम लोग रोटी रखते हैं डेली, क्या है कि कभी-कभी सब्जी भी बनाया हुआ रख देते हैं तो लहसुन प्याज का जो स्मेल है वो इतना जैसा कि देता है ना कि कितना भी हम लोग साबुन से डिटर्जेंट से धोते हैं फिर भी रिमूव नहीं होता है। तो आज उसी के लिए हम टिप्स लेकर आए हैं। तो यहाँ पे देखिए ले लेना है माचिस की तिल्ली, माचिस ले लेना है दोस्तों। तो यहाँ पे माचिस को हमें चार पाँच एक बार लेके और इस तरीके से जला लेना है और केरोसिन के बंद कर देना है पाँच मिनट के लिए। जितना भी धुआं निकलेगा माचिस जब हम जलाए हैं माचिस की तिल्ली से, वो सारे स्मेल जो लहसुन प्याज की है सारे को रिमूव कर देगा। ये आजमाया हुआ टिप्स है दोस्तों, क्योंकि ये हमेशा हम लोग करके देखते हैं, ये यूज़फुल टिप्स है। I hope के टिप्स पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा। और इस तरीके से क्या करना है कि उसके बाद खोलने के बाद इसे थोड़ा सा कोई कपड़े से पोंछ लीजिए, धोने मैसने का मांजने का ज़रूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया। नेक्स्ट आइडिया हमारा है यहाँ पे देखिए पैंसुल को लेकर। हम लोग तो यहाँ, हम लोग के यहाँ इसे हम लोग चलो ही बोलते हैं। तो देखिए ये कितना जंग लग गया है और इसका धार भी अच्छा काम नहीं करता है जब हम साफ़ सफाई नहीं करते हैं, अच्छा से नहीं रखते हैं। तो देखिए आज इसे हम साफ़ करने वाले हैं अपने घर में हार्पिक से। तो हम हमेशा एक हार्पिक जो है दोस्तों क्या है कि किचन में रखते हैं साफ़ सफाई के लिए। तो देख सकते हैं कितना जंक निकल रहा है, हार्पिक से धो रहे हैं तो एकदम से क्लीन हो जाता है। हार्पिक से एक बार मांज के ज़रूर देखिएगा तो एकदम लगेगा जैसा कि नया है। तो देखिए दोनों तरफ से हम अच्छे से इसे साफ़ कर लिए हैं, धुल कर दिखाएं। देखिए एक काम और अभी इसे करना है, क्योंकि धो तो दिए हम, साफ़ कर दिए, लेकिन ऐसे ही अगर छोड़ देंगे तो ये फिर से जंक लग जा सकते हैं, क्योंकि लोहे का सामान है। तो इसमें हमें सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना है। पोंछने के बाद घर में कोई भी तेल हो या नारियल का तेल हो या सरसों का तेल हो, कोई भी तेल हल्का हल्का इस तरीके से लगा दीजिए। ऐसे में लगाने से जंक नहीं लगेगा और हमारा पेंसिल अच्छा रहेगा, धार भी बना रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया। नेक्स्ट आइडिया हमारा है कि यहाँ पे हम ले लिए हैं एक दुपट्टा। दुपट्टा ले लिए हैं दोस्तों। इस दुपट्टे को हम बहुत ओढ़ लिए हैं। यहाँ आज हम बताने वाले हैं इसको छन्नी के काम करने वाले हैं इसे। तो देखिए कटोरी आटा ले लिए हैं और नीचे गमला रख लिए हैं एक बर्तन, और इसमें इस आटे को हम चालने वाले हैं दुपट्टे से। क्या है ना कि इससे आटे से हम बनाने वाले हैं आज मैदा। क्या है कि दादी नानी हमारी पहले जो थी वो ठेकुआ निमकी खस्ता बनाने के लिए ये टिस ट्रिक को फॉलो करती थी, क्योंकि मैदा घर पे ही बना लेती लेती थी बिना केमिकल फ्री। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे कितना महीन बारीक मैदा जैसा निकल गया है आटा। तो इस टिप्स को आजमा के आप लोग भी इस तरीके को और अपना ढेरों बचत कर सकते हैं। वीडियो आज का ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।